पिछली बार वो कौन सी suspense मूवी थी जिसे देखते समय आपके दिमाग में टेंशन का माहौल पैदा हुआ था और इस फिल्म के रियल suspense को जानने के लिए आप उतावले हुए थे? आई होप कि आप rakshasudu मूवी के अलावा किसी और फिल्म का नाम लेंगे, क्योंकि जब भी मैं suspense मूवी की बात करता हूं तो पूरा comment सेक्शन rakshasudu के नाम से भर जाता है। यह एक मास्टरपीस तो है, लेकिन साउथ में और भी फिल्में हैं जो आपको देखनी चाहिए और उन सभी फिल्मों में आपको काफी दमदार कंटेंट देखने को मिलेगा। तो अगर आप suspense, murder mystery या Psycho Thriller Movies देखना पसंद करते हो तो ये वीडियो आप ही के लिए है, क्योंकि आज मैं आपको top 5 best South Indian suspense thriller movie के बारे में बताने वाला हूं, जिसमें साइको भी है, मर्डर मिस्ट्री वाली स्टोरी भी है और सभी मूवीज में suspense तो है ही। तो हाय दोस्तों, मैं हूं प्रिंस और आइए जानते हैं वाकई में दिमाग घुमाने वाली इन टॉप suspense मूवी के बारे में, जो कि सबटाइटल के साथ आपको देखने को मिलेगी। और एक बार फिर से मैं आपको बोल रहा हूँ, इनमें से एक भी मूवी को आप मिस मत करना। तो स्टार्ट करते हैं नंबर 5 से। तो नंबर 5 पे है इमाइका नोडिगल,
He's playing a different game.
I love killing. I just love killing.
जिसका लीड रोल में है नयनतारा, अथर्व और अनुराग कश्यप। हाँ, इस फिल्म में अनुराग कश्यप भी लीड रोल में हैं और साथ में है दोस्तों राशि खन्ना। तो इमाइका नोडिगल एक तमिल Psycho Movie है जिसकी IMDb रेटिंग है 7.4 की और इस फिल्म को अजय ज्ञान मुथु ने डायरेक्ट किया है। तो यह फिल्म कहानी है सीबीआई ऑफिसर अंजलि की, जो कि एक ऐसे साइको को पकड़ना चाह रही है जो कि लोगों का खून कर रहा है और पुलिस रिकॉर्ड के हिसाब से वो काफी सालों पहले ही मर चुका है। हम दोस्तों कहानी की ज्यादा डिटेल में नहीं जाएंगे वरना स्पॉइलर हो सकता है। और अभी तक मैंने आपको फिल्म की कहानी से जितनी भी बताई है उससे दोस्तों मूवी की ट्विस्ट या फिर suspense पे कोई भी असर नहीं पड़ेगा। इसकी स्टोरी बहुत ही अलग और थ्रिलिंग है। इस फिल्म में दोस्तों अनुराग कश्यप ने उस साइको का कैरेक्टर प्ले किया है और मेरे ओपिनियन से इस रोल को शायद इतने अच्छे से कोई और प्ले नहीं कर पाता। जब भी अनुराग स्क्रीन पे होते हैं तो एक सर्टेनिटी क्रिएट होती है कि पता नहीं ये बंदा आगे क्या करेगा। और एक Psycho Movie के लिए दोस्तों ये बहुत जरूरी भी हो जाती है कि आप उसका अगला मूव प्रेडिक्ट ना कर सको, वरना अगर आप पहले ही प्रेडिक्ट कर लोगे कि आगे क्या होगा तो फिल्म देखने में दोस्तों थ्रिल नहीं आता है। और इस केस में यह फिल्म बाजी मार ली जाती है। हालांकि मूवी बहुत ही इंगेजिंग है, आपको एक अनप्रेडिक्टेबल और suspense से भरी स्टोरी देखने को मिलती है, बट स्क्रिप्ट में थोड़ी और मेहनत की जाती तो इसका दोस्तों लेवल कुछ और ही होता। ये मूवी दोस्तों आप चाहे तो अमेजॉन प्राइम वीडियो पे देख सकते हो।
The cab driver was just not a cab driver. He was also a police informer.
Number 4 birbal. तो कन्नड़ा इंडस्ट्री से एक और बेहतरीन suspense मूवी जिसे आपको मिस नहीं करनी चाहिए। तो birbal एक कन्नड़ा suspense thriller मूवी है जिसके लीड रोल में है एमजी श्रीनिवास। इनके बारे में आप नहीं जानते होंगे, लेकिन कोई बात नहीं, जब आप इस फिल्म को देखोगे तो आप इनके फैन हो जाओगे, क्योंकि इस मूवी को डायरेक्ट भी इन्होंने ही किया है और साथ में इसकी स्क्रीन पे भी इन्होंने ही लिखी है। तो ये दोस्तों काफी टैलेंटेड और हार्ड वर्किंग तो हैं। बात करें मूवी की प्लॉट की, तो फिल्म में दोस्तों एक कैब ड्राइवर की मौत हो जाती है जिसकी इन्फॉर्मेशन एक बारटेंडर विष्णु पुलिस को देता है, लेकिन पुलिस विष्णु को ही इस केस में फंसा देती है और उसे जेल जाना पड़ता है। तो कई साल बाद एक फर्म डिसाइड करती है कि वो उन गरीब लोगों की हेल्प करेगी जिसे शायद झूठे केस में फंसाया गया है। तो इसमें दोस्तों विष्णु को महेश दास यानी कि एमजी श्रीनिवास चुनते हैं और इस केस को इन्वेस्टिगेट करना शुरू कर देते हैं। मूवी दोस्तों बहुत ही इंटरेस्टिंग है और suspense से भरी हुई है। इस मूवी की स्टोरी लाइन तो अच्छी है ही, लेकिन मूवी की स्क्रीन पे भी बहुत ही अच्छी है, जिस वजह से फिल्म देखते वक्त आप कभी भी बोर नहीं होगे और एंड तक मूवी का suspense बना रहता है। इस मूवी सीरीज में दोस्तों टोटल तीन फिल्में बनने वाली है और ये इस सीरीज की फर्स्ट मूवी है जो कि आप चाहो तो अमेजॉन प्राइम वीडियो पे देख सकते हो। नंबर थ्री kavaludaari. तो kavaludaari भी दोस्तों एक Kannada murder mystery thriller movie है जिसमें भी काफी सालों पहले हुए मर्डर को इन्वेस्टिगेट किया जाता है और खूनी को ढूंढा जाता है। बट ये फिल्म दोस्तों birbal मूवी से काफी अलग है। मूवी के लीड रोल में है ऋषि, अनंत नाग और अक्षित कुमार और इस फिल्म को हेमंत राव ने डायरेक्ट किया है। बात करें प्लॉट की तो यह मूवी दोस्तों कहानी होती है इंस्पेक्टर श्याम की, जो कि अपने जॉब से नाखुश है और वो क्राइम ब्रांच में जाना चाहता है। तो एक दिन पुलिस को एक मेट्रो कंस्ट्रक्शन एरिया से तीन लोगों की स्केलेटन मिलती है, जिन्हें दोस्तों शायद किसी ने मार के वहां पे दफना दिया था। पुलिस दोस्तों इस केस को ज्यादा सीरियसली नहीं लेती है, लेकिन श्याम इसमें काफी इंटरेस्टेड होता है और वो अकेला ही इन हड्डियों के पीछे की मिस्ट्री को सोल्व करने में लग जाता है। तो मूवी की प्लॉट दोस्तों काफी अच्छी है और ये पूरी फिल्म दोस्तों काफी इंगेजिंग है, कहीं पे भी आपको जरा सा भी निराश नहीं करती है। और फिल्म की सिनेमेटोग्राफी की दोस्तों मैं तारीफ करना चाहूंगा, जिस तरह से उन्होंने इन्वेस्टिगेशन सीन को शूट किया है और उसे एडिट किया है वो दोस्तों वाकई में तारीफ के लायक है। मूवी की क्लाइमैक्स भी दोस्तों काफी अच्छी है और पूरी फिल्म के दौरान दोस्तों आपको suspense ही suspense देखने को मिलता है। यह मूवी दोस्तों कितनी बेहतर है इस बात का अंदाजा आप इसी बात से लगा सकते हो कि इसे तमिल के साथ तेलुगु में भी रीमेक किया गया है और बहुत ही जल्द इसे हिंदी में भी रीमेक किया जाने वाला है। इस फिल्म को आप चाहो तो अमेजॉन प्राइम वीडियो पे देख सकते हो, ये काफी दमदार मूवी है।
This man is suffering from antisocial personality disorder.
Number two rakshasudu. जब भी दोस्तों किसी फिल्म की रीमेक बनती है और खासकर जब एक Thriller फिल्म की रीमेक बनती है तो ओरिजिनल वर्जन को एक बार देखने के बाद दोबारा से उसी फिल्म यानी कि उसकी रीमेक को देखने का मन नहीं करता, क्योंकि जो मूवी की थ्रिल होती है वो दोस्तों एक बार देखने के साथ ही खत्म हो जाती है, एक्सेप्ट कि उसकी सभी डिटेल्स आपको मालूम ना हो। जैसे कि अंधाघर मूवी जो कि एक बहुत ही डार्क मूवी थी और एक बार देखकर शायद आपको पूरी फिल्म समझ में ना आए, तो rakshasudu मूवी के साथ भी दोस्तों कुछ ऐसा ही है, एक बार देखने के बाद भी दोबारा देखने पर भी इस फिल्म का इंटरेस्ट बना रहता है। तो यह मूवी दोस्तों राक्षसन मूवी की रीमेक है, बट आपको ये फिल्म देखनी चाहिए क्योंकि एक तो मूवी बहुत ही अच्छी है, ये आप भी जानते हो कि इसकी स्टोरी एंड स्क्रीन प्ले और बीजीएम कैसी है। दूसरी की बेलमकोंडा श्रीनिवास ने इस फिल्म में वाकई में बहुत ही अच्छी एक्टिंग की है। उनकी सीताराम कवचम और जय जानकी नायिका जैसी फिल्म को मैं क्रिटिसाइज करता हूँ, लेकिन इस फिल्म में आपको उनकी मेहनत दिखेगी। तो इस फिल्म में दोस्तों एक ऐसा साइको होता है जो कि स्कूल गोइंग गर्ल्स को किडनैप करता है और उन्हें बहुत ही बेरहमी से मार देता है। पूरी मूवी दोस्तों suspense से भरी हुई है और एक भी पल के लिए आपको अपनी स्टोरी से हटने नहीं देती है। इस मूवी को आप एक बार जरूर देखना।
And that man, that man is a classic criminal and is scot free.
और अब बात करते हैं इस लिस्ट की नंबर वन मूवी की, जिसका दोस्तों मैं फैन हो चुका हूं क्योंकि इसकी क्लाइमैक्स ऐसी शौक देती है कि आप लंबे समय तक उभर नहीं पाओगे। तो नंबर वन पे है 2013 में आई दृश्यम मूवी की सीक्वल drishyam 2, जो कि इसी साल रिलीज हुई है और इस मूवी को भी जीथू जोसेफ ने ही डायरेक्ट किया है। मूवी के लीड रोल में है मोहनलाल, जो कि जॉर्ज कुट्टी का कैरेक्टर प्ले करते हैं और इससे शातिर क्रिमिनल आपको पूरी साउथ इंडियन सिनेमा में देखने को नहीं मिलेगी, जो क्राइम करने के बाद भी पुलिस से बचा हुआ है। तो अब मैं इसे क्रिमिनल क्यों बोल रहा हूँ और ये साउथ का सबसे इंटेलिजेंट कैरेक्टर क्यों है, ये दोस्तों आपको इस वाली वीडियो में डिटेल में जानने को मिल जाएगी। तो आप प्लीज इसे एक बार देखना, इस वीडियो में मैंने काफी मेहनत की है।
बात करें drishyam 2 की तो मूवी की शुरुआत होती है दृश्यम वन के बाद और अब आगे की सिनेरियो को दिखाया गया है कि उस केस का आउटकम अब क्या होगा, पब्लिक जॉर्ज और उसके परिवार को कैसे ट्रीट करेगी, क्या पुलिस अभी भी जॉर्ज के पीछे लगी हुई है, ये सब कुछ दोस्तों फिल्म में दिखाया गया है। और एक केस के बाद जो एक टेंशन का माहौल हमारे आसपास क्रिएट होता है, सेम दोस्तों वही टेंशन आपके दिमाग में भी होता है इस फिल्म को देखते समय। और इस मूवी की क्लाइमेक्स तो डेफिनेटली आपको इसका फैन बना ही देगी, क्योंकि एक फिफ्थ क्लास फेल इंसान इतना जबरदस्त और फुल प्रूफ प्लान बना सकता है, ये दोस्तों आपने सोचा भी नहीं होगा। तो इस मास्टरपीस Thriller मूवी को आप बिल्कुल भी मिस मत करना, यह फिल्म भी आपको अमेजॉन प्राइम वीडियो पे देखने को मिल जाएगी। सो आई होप कि ये वीडियो दोस्तों आपको पसंद आई होगी। तो आज के लिए इतना ही। वीडियो पसंद आई है तो इसे लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। साथ में दोस्तों इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें और वीडियो में आपको कुछ भी गलत लगा हो तो हमें comment में बता सकते हो। मिलते हैं एक और वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।